Maharashtra में 2019 से ही देखा गया है कि सत्ता में उथल पुथल होती रहती है। उसके साथ ही साथ ये भी देखा गया है कि एनसीपी हो या फिर शिवसेना, दोनों पार्टियों में स्प्लिट हुआ और दो पार्टियां आप कह सकते हैं चार पार्टियों में तब्दील हो गई। लेकिन इसके बावजूद आज भी देखा जा रहा है कि महायुति या nda जिसे maharashtra में कहा जाता है, उसमें MNS Maharashtra नवनिर्माण सेना के चीफ raj thackeray शामिल होने वाले हैं अपनी पार्टी को लेकर के, ऐसे संदेश आ रहे हैं दिल्ली से। तो इसका क्या mahavikas aghadi या इंडिया अलायंस पे maharashtra में फर्क पड़ेगा? आपको शुरुआत से अगर बताएं तो 2019 में जो इलेक्शन हुआ लोकसभा का, उसमें raj thackeray प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के काफी आलोचक रहे। उन्होंने कई सभाएं ली। प्रधानमंत्री मोदी ने जो नियोजन किए हैं, जो डेटा बताया है, उन आंकड़ों की आप कह सकते हैं काफी क्रिटिसाइजेशन भी raj thackeray ने की थी। उसके बाद अगस्त 2019 में ईडी का raj thackeray को एक समन आया, जिसके बाद से raj thackeray की भूमिका जो है वो एक तरह से bjp के खिलाफ खुलकर कभी दिखाई नहीं दी। उसके बाद समय आया जब mahavikas aghadi की सरकार, उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बने, उसमें आप कह सकते हैं कि इस सरकार के आलोचक raj thackeray रहे थे। दो साल बाद जब उद्धव ठाकरे की सरकार गिरी और eknath shinde मुख्यमंत्री बने, उसके बाद से ही आप पिछले दो सालों से देखेंगे कि मुख्यमंत्री eknath shinde, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस, ये लगातार raj thackeray से उनके घर पे मुलाकात करते आए हैं, जिसका रीजन ये बताया जा रहा था कि क्या आने वाले बीएमसी चुनाव में, जब भी बीएमसी के चुनाव मुंबई में होते हैं, MNS bjp के साथ आप कह सकते हैं चुनाव लड़ सकती हैं। उसके बाद चुनाव अब लोकसभा के 2024 के आ चुके हैं, जब देवेंद्र फडणवीस जो कि उप मुख्यमंत्री हैं और bjp के बड़े नेता हैं maharashtra के, उनको पूछा गया था कि क्या MNS के साथ किसी तरह का युति कोलिजन होने वाला है, तब उन्होंने ये कह दिया था कि तीन पार्टियां ऑलरेडी महायुति में हैं, जिसमें bjp, शिवसेना और एनसीपी शामिल हैं। इसके बाद और पार्टी के लिए जगह नहीं है। लेकिन raj thackeray का दिल्ली पहुंचना, दिल्ली में अमित शाह से मुलाकात करना, ये चर्चाओं को आप कह सकते हैं कि बुलंद कर रहा है कि bjp के साथ साथ raj thackeray भी शामिल होने वाले हैं। अब सवाल ये उठ रहा है तो ऐसा क्यों? आप कहेंगे कि पहले bjp शिवसेना eknath shinde की जो थी वो साथ में आई, लेकिन उसके बाद सर्वे कमजोर दिखा रहे थे bjp को maharashtra में। maharashtra में दूसरी सबसे ज्यादा सीटें लोकसभा की हैं, 48 सीट्स, जिसके बाद अजित पवार को यानी कि एनसीपी को तोड़कर अजित पवार को उप मुख्यमंत्री बनाया गया। उनके साथ 9 मंत्रियों ने राष्ट्रवादी कांग्रेस के मन, जो bjp का मंत्रिमंडल था उसमें शपथ ली। raj thackeray, आप कह सकते हैं अजित पवार को राष्ट्रवादी कांग्रेस का चिन्ह भी मिल गया और उसके साथ साथ नाम भी मिल गया। अब इसके बाद भी जब चुनाव का समय सामने आ रहा है तो जो सर्वे दिखा रहे हैं कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि bjp के जो हेडक्वार्टर है उसमें जिस तरह के सर्वे अपेक्षित हैं वो सर्वे नहीं दिख पा रहे हैं। शायद इसीलिए आप कह सकते हैं कि ऐसा हो रहा है कि raj thackeray को फिर से न्योता दिया है और bjp में वो शामिल हो सकते हैं। यहाँ पर आप कह सकते हैं कि इम्पैक्ट mahavikas aghadi को क्या होगा, तो कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं जो, जो मराठी मानुष यानी कि कोर वोटर, जो मराठी वोटर है maharashtra के, उसमें से कुछ 1-2% लोग जो हैं जो MNS से जुड़े हुए हैं वो आने वाले लोकसभा चुनाव में महायुति के लिए, bjp के लिए वोट कर सकते हैं। इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट विधानसभा चुनाव में maharashtra के हो सकता है। लेकिन आप देखेंगे तो जितनी आप कह सकते हैं हड़बड़ी mahavikas aghadi में नहीं देखने को मिल रही है, उतनी हड़बड़ी महायुति में देखने को मिल रही है। eknath shinde से जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं उनके वो जो एमपीज हैं वो मुलाकात कर रहे हैं, अजित पवार, देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात कर रहे हैं, ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि अभी तक महा जो युति है उसमें सीट डिक्लेरेशन नहीं हुआ था। अब raj thackeray अगर आते हैं तो कितनी सीटें उन लोगों को मिलेगी। एक के बाद एक एंट्री होने से कहीं ना कहीं eknath shinde इनसिक्योर फील कर रहे हैं क्योंकि उनकी वजह से mahavikas aghadi की सरकार maharashtra में गिरी थी, उद्धव ठाकरे की सरकार गिरी थी और उसके बाद bjp और शिवसेना की सरकार बनी थी। तो अब ये फिर से सवाल उठ रहा है कि क्या जो एग्जिस्टिंग कोलिशन के लोग हैं वो आप कह सकते हैं कि इस तरह से एक तरह से इनसिक्योर हो रहे हैं क्या? अड़तालीस सीट्स में mahavikas aghadi हो या फिर आप कह सकते हैं कि महायुति हो, इन लोगों की सीट की जो डिक्लेरेशन है वो अभी तक नहीं हुई है। कहीं ना कहीं सीट को, सीटों को लेकर लोग जो हैं वो आगे पीछे होते हुए दिख रहे हैं। कई सीटों पर कंटेस्ट है, जिस तरह से बारामती की सीट की बात है, अजित पवार लड़ रहे हैं, लेकिन विजय शिवतरे जो कि शिवसेना eknath shinde के हैं वो कह रहे हैं कि वो बारामती का चुनाव लड़ेंगे क्योंकि दोनों पवार को वोट जनता नहीं देना चाहती है। तो इस तरह का फ्रिक्शन जो है ये अभी भी महायुति में और एमवीए में देखने को मिल रहा था। उसके बाद अब MNS bjp के साथ ज्वाइन होगा, ऐसी बात सामने आ रही है। 2024 का जो लोकसभा चुनाव होने जा रहा है उसमें सबसे दिलचस्प चुनाव जो है वो maharashtra के राज्य का होगा। maharashtra में सभी पार्टियां अपना अस्तित्व बचाने की लड़ाई लड़ रही है। जनता अपना जो मैंडेट है वो किसको देती है ये आप कह सकते हैं कि काफी काफी जरूरी है सभी पार्टियों के लिए। और जि, जिस तरह की यहाँ पर डेवलपमेंट पॉलिटिकल देखने को मिल रही है, ये बात साफ है कि आने वाले 2024 में जो देश की दिशा होगी वो maharashtra ही डिसाइड करेगा। कैमरा पर्सन नितिन वन्ने के साथ मुस्तफा शेख, chunav aaj tak।